हाय हेलो गुड इवनिंग आदाब सत श्री अकाल नमस्ते अस्सलाम वालेकुम this is Ruby आज हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताना चाहते हैं जो अक्सर लोग अवॉइड करते हैं, उसकी केयर करना भूल जाते हैं और उसके बाद उसके जो रिज़ल्ट होते हैं बहुत भयानक होते हैं, बहुत तकलीफ़ होती है। सो आज हम बताएँगे lip care के बारे में जो बहुत सारे लोग करते नहीं हैं। lip care क्यों करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, आज हम पूरी डिटेल्स के साथ इस वीडियो में बताएँगे। दो प्रोडक्ट्स के साथ हम आपको ये lip care बताएँगे। एक है मार्केट में मिलने वाली प्रोडक्ट के साथ, दूसरी है घर में हमारे किचन में रहने वाले प्रोडक्ट के साथ। तो चलिए बिना कुछ देरी के हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं। अगर अभी अभी आप मेरे इस वीडियो को, इस चैनल को देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सॉरी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बाद प्लीज़ इस बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जो भी नया वीडियो डालें वो आप तक पहुंच जाए। और प्लीज़ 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 आपका सपोर्ट मुझे बहुत ज़रूरी है, तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को आपके रिलेटिव्स, फ्रेंड्स सब अपने सोशल मीडिया पे रिक्वेस्ट भेजिएगा उनको मुझे फॉलो करने और वीडियो को लाइक करने के लिए, क्योंकि आपका सपोर्ट हमें बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो, तो चलो हम अपनी वीडियो पे आज बात करते हैं अपने लिप्स की। यस, लिप्स हमारे फेस में बहुत ही सेंसिटिव पार्ट होती है जिसको हमारी केयर की बहुत ज़रूरत होती है। हम अपने फेस का केयर करते हैं, हम अपनी बॉडी का फेस का बॉडी का केयर करते हैं, बट हम ये भूल जाते हैं कि लिप्स को भी केयर की बहुत ज़रूरत होती है। हम इस पर लिप बाम्स लगाते हैं, लिपस्टिक्स लगाते हैं, ये वो, हम जब मेकअप करते हैं तो उस पर फाउंडेशन लगता है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से हमारे लिप्स के ऊपर एक परत जम जाती है, डेड स्किन बन जाती है। अगर उसको हम रिमूव नहीं करें और अगर हम उसको नरिश नहीं करेंगे तो वो बहुत ही बुरी तरह से फट जाते हैं। विंटर्स में स्पेशली उसकी हाइड्रेशन खो जाती है, उसकी वजह से हमारे लिप्स जो हैं बहुत ही ड्राई हो जाते हैं। तो उनको क्यूर करने के लिए हमें हर दिन एक छोटा सा काम करना होता है। वो क्या है हम आपको बताते हैं। पहला स्टेप ये है, अच्छे से फेस वॉश कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपने लिप्स पे यूज़ करेंगे कोई भी स्क्रब। हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं गुड वाइब्स का स्क्रब होता है। ये स्क्रब क्या करता है, आपके लिप्स के ऊपर जो डेड सेल्स होते हैं, डेड स्किन होती है, उन सबको रिमूव करने में बहुत मदद करता है, पहली बात। दूसरी बात ये है, अगले स्टेप जो हम यूज़ करने वाले हैं अपने लिप्स पे, उसको ऑब्जर्व करने में भी ये बहुत हेल्प करता है। तो इसको कैसे यूज़ करते हैं, सिंपल सा तरीका है, कुछ नहीं करना होता है। फेस वॉश कीजिएगा, उसके बाद आप निकालिएगा थोड़ा सा ये वाला स्क्रब। जो भी आपके पास स्क्रब होता है वो स्क्रब को लीजिएगा और अपने लिप्स पे अच्छी तरह से स्प्रेड करके इवनली उसके बाद उसको आराम से हल्के हाथों से मसाज कीजिएगा, रब कीजिएगा, ताकि जो भी लिप्स के ऊपर आपका डेड स्किन है वो रिमूव हो जाए। Let's do it then.
इस तरह से आपको अपने लिप्स पे मसाज करनी है, एक से दो मिनट, उससे ज़्यादा नहीं करना है। उसके बाद हमने ये जो स्क्रब लगाया उसको अच्छे से टिश्यू या सॉफ्ट क्लॉथ से उसको रिमूव करेंगे। मैं यहाँ पे वेट वाइप्स यूज़ कर रही हूँ। Once you are done with the removing of the scrub, इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको कोई भी माइल्ड सा लिप बाम लेना है और उसको अप्लाई करना है। आज मेरे पास दो टाइप्स के लिप बाम है, दो ब्रांड्स के लिप बाम है जो मैं यूज़ करने वाली हूँ। एक है गुड वाइब्स का कोको बटर लिप बाम और दूसरा है सेज एपोथेकरी का स्ट्रॉबेरी लिप बाम। ये एक आयुर्वेदिक ब्रांड है जिसकी सीरम वो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है जो आपकी स्किन को बिना डैमेज किए बहुत प्रोटेक्ट करेंगे। उसके बारे में मैं आने वाले वीडियोस में आपको ज़रूर बताऊंगी। बस ये आपको लेना है। अभी मैं यूज़ कर रही हूँ ये स्ट्रॉबेरी वाला lip balm. You can see it is in this pink colour. Shut up. This is my own lip balm, so मैं फिंगर यूज़ कर रही हूँ। अगर किसी और का लिप बाम है या किसी का यूज़ कर रहे हो तो प्लीज़ आप उसको किसी ब्रश से या स्पैचुला से यूज़ कीजिएगा। This is my own lip balm, so I am using with my fingers only. And that's it, you are done with your lip care. ये आपको हफ्ते में मिनिमम दो बार करनी ही करनी है ताकि आपके जो लिप्स के ऊपर डेड स्किन है उसको रिमूव करने के लिए। ये तो हो गया हमारे प्रोडक्ट्स वाला। अभी हम आपको बताएंगे पार्ट टू में अपने घर में रहने वाले चीज़ों से अपनी लिप केयर कैसे करें। Are you ready to home remedy of this lip serum, I mean lip scrub, sorry. ये है टमाटर जो स्किन में जमी हुई प्यूरिटी इम्प्योरिटीज़ को निकालेगा। एक ऐसा स्क्रब के जैसे एक ऐसे प्रोडक्ट काम करेगा जो आपकी स्किन के ऊपर जो भी एक्स्ट्रा पार्ट्स है उसको निकालेगा, उसको ब्राइटन करेगा। लिप्स को ब्राइटन करने के लिए बहुत काम आता है। सेकेंड वन is sugar. आप थोड़ा सा शुगर लीजिएगा और उसमें इसको डिप कीजिएगा। After that just rub it on your lips. Once you are done with the scrubbing, just remove it with a cloth.
अब नेक्स्ट थिंग है इसको रिपेयर करने की एक लिप बाम के साथ जो घर पे रहने वाली है, वो है मलाई। हमारे घर पे रहने वाला इंग्रेडिएंट मलाई, दूध के ऊपर जो मलाई होती है वो वाली यूज़ करेंगे। और उसके साथ हम यूज़ करेंगे यहाँ पे टर्मरिक पाउडर, हल्दी पाउडर। बस इसको थोड़ा सा इसमें मिलाना है, हमारा जो भी मलाई लिया है उस पर डालेंगे और उसके बाद हम इसको करेंगे अच्छे से mix. This is our home made lip balm जो आपकी चैप्ड लिप्स जो भी होंगी उसको रिपेयर करेगा, उसको स्मूथन करेगा, एक्स्ट्रा डेड स्किन जो भी बच चुकी है उसको रिमूव कर देगा। बस आपको थोड़ा सा लेना है like this and apply on your lips. बस इसको आप छोड़ देना है पूरी रात, इसको सेटल होने के लिए, इसको काम करने के लिए। अगली सुबह नॉर्मल से आप वॉश कर सकते हो। बस इतना ही करना है वीकली ट्वाइस। अगर आप ऐसे करोगे तो आपकी जो लिप्स है उसमें एक चमक आएगी, जो डार्कनेस है वो कम हो जाएगी और वो ग्लो करने लगेंगे। अगर आपको ये मेरा रिव्यू और ये मेरा टिप अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। Love you all.